हेलो स्टूडेंट, इस वीडियो में मैं आपको algebra ऑफ Subspace की एक मोस्ट इंपॉर्टेंट theorem कराने वाला हूं। वैसे तो algebra ऑफ Subspace की दो theorem है और दोनों ही theorem हमारी मोस्ट इंपॉर्टेंट है और दोनों ही theorem हर साल एग्जाम में आती ही रहती हैं, ठीक है। तो एक theorem मैं आपको इस वीडियो में करा रहा हूं और दूसरी theorem नेक्स्ट वीडियो में आ जाएगी, ठीक है। तो आप इन दोनों ही theorems को जरूर तैयार करके जाना। और ये टॉपिक आपका MSc third sem linear algebra का है। और अगर आप ये theorem देखने के लिए आए हो तो इससे पहले आपको Vector Subspace की मैंने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट theorem करवाई थी, वो theorem आपको पता होनी चाहिए। अगर वो theorem आपको पता होगी तो आप इस theorem को भी बहुत आराम से कर लेंगे, ठीक है। तो अगर आपको वो theorem पता है तो ठीक है, वरना मैंने उस theorem के ऊपर पहले से ही चैनल पर वीडियो अपलोड कर रखी है और उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से जाकर आप देख लेना और उस theorem को आप अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करना, ठीक है। और अगर आपको linear algebra से रिलेटेड किसी भी टॉपिक के ऊपर वीडियो चाहिए हो तो आप इस वीडियो में कमेंट कर देना, उस टॉपिक के ऊपर मैं जल्द से जल्द वीडियो लेकर के आ जाऊंगा। तो theorem को स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो सबसे पहले जाकर आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और सबसे महत्वपूर्ण बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर लें, जिससे क्या है मैं जब भी MSc third sem linear algebra से रिलेटेड किसी भी टॉपिक्स के ऊपर वीडियो अपलोड करूं तो उसकी नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले जा सके, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं फिर हम इस theorem को। तो ये हमारा टॉपिक है algebra ऑफ Subspaces और ये इसकी एक theorem है, ठीक है। और ये theorem हमारी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो इस theorem को आप जरूर तैयार करके जाना, ठीक है। तो पहले मैं आपको इसका स्टेटमेंट दिखा देता हूं कि एग्जाम में इसका स्टेटमेंट किस तरह से आता है, ठीक है। वो देखते हैं हम आगे। यहां से हमारा इस theorem का स्टेटमेंट स्टार्ट हो जाएगा। इसमें क्या दे रखा है वो देखते हैं हम। The intersection of any two subspaces, हमारे पास यहाँ पर दो Subspaces हैं, पहला है हमारे पास W1, दूसरा है हमारे पास W2, जो कि हमारे Vector Space VF के हैं, ठीक है। वो यहाँ पर लिखा भी है of a vector space VF, और इसमें हमें आगे दे रखा है is also a subspace of VF, ठीक है। अब ये theorem आपको समझ में आ गई होगी। अब इसको मैं हिंदी में समझा देता हूँ कि ये हमसे क्या कहना चाहता है। हमें इसमें दे रखा है कि the intersection of any two subspaces, हमें यहाँ पर दो Subspace दे रखे हैं W1 और W2। इन्होंने हमसे बोल रखा है कि अगर हम इनका क्या करें, intersection करें, यानी कि W1 intersection W two इनका जो हमारा intersection होगा, वो हमारा किसके अंदर आएगा? Vector space V F के अंदर। और इनका जो intersection होगा, ये हमारा क्या होगा? Subspace होगा किसका? वी एफ़ का, जो हमारे पास Vector space था, ठीक है? और वीडियो की स्टार्टिंग में मैंने आपको एक theorem बताई थी, जो कि हमारी वेक्टर Subspace की थी। उसी theorem से रिलेटेड ये हमारी theorem होने वाली है, ठीक है? उस theorem का अगर आपको स्टेटमेंट भी याद होगा, तब भी आप इस theorem को आराम से कर लेंगे, ठीक है? तो पहले मैं आपको उस theorem का स्टेटमेंट बता देता हूँ। तो वो स्टेटमेंट आपके सामने भी आ चुका होगा, ठीक है? तो मैं यहाँ पर आपको शॉर्ट में बता देता हूँ कि इसमें हमें क्या दे रखा है। हमें वहाँ पर एक सबसेट दे रखा है जो कि हमारा है डब्लू वो क्या है? हमारा एक Vector Subspace है। अगर वो हमारा Vector Subspace है तो हमें वहाँ पर एक कंडीशन प्रूफ करनी है जो कि हमारी है A alpha plus B beta, ये हमारा बिलोंग्स करेगा डब्लू के अंदर। अब ये जो हमारी theorem थी ये हमारी एक Subspace के लिए थी, खाली डब्लू के लिए। और अब जो हम theorem कर रहे हैं इसमें हमारे दो Subspace हैं, W₁ और W2। तो इस theorem के लिए हमें प्रूफ करके दिखाना होगा कि A alpha plus B beta ये हमारा बिलोंग्स करेगा W1 intersection W2, ठीक है। बस वहां पर W की जगह क्या आ जाएगा, W1 plus W2, ठीक है। आप इतना ध्यान रखना क्योंकि यहाँ पर हमसे theorem में ही बोल रखा है कि the intersection of any two subspaces, कि दो Subspace का जब हम intersection करेंगे तो वो भी हमारा क्या होगा, एक Subspace ही होगा, ठीक है। किसका होगा, Vector space का। तो उसके लिए हमें यही कंडीशन प्रूफ करके दिखानी है, ठीक है। इसीलिए मैं आपको पहले ही बता रहा हूं कि आप वो theorem पहले देख करके आ जाएं। अब जैसे हमें theorem के स्टेटमेंट में दे रखा है वैसे हम इसका प्रूफ स्टार्ट करते हैं, ठीक है। वो देखते हैं हम आगे। तो यहाँ से हमारा इस theorem का प्रूफ स्टार्ट हो जाएगा। हम यहाँ पर लेट कर लेंगे कि W1 एंड W2 हमारे क्या है, ये दो Vector Subspace है VF के, ठीक है, जो हमें Vector space दे रखा था। अब अगर W1 और W2 हमारे Subspace हैं तो ये हमारी जीरो आइडेंटिटी वाली जो प्रॉपर्टी होती है उसको सेटिस्फाई करेंगे, यानी कि जो यहाँ पर हमारा जीरो वेक्टर होगा वो हमारा W1 में भी आएगा और W2 में भी आएगा, ठीक है। और ये सब मैंने आपको Vector Subspace की जो प्रॉपर्टी थी उसमें करवा रखा था। अगर आपको Vector space की सारी की सारी प्रॉपर्टी पता है तो ठीक है, वरना मैंने इस टॉपिक के ऊपर भी वीडियो बना रखी है, आप चैनल पर जाकर देख लेना। तो ये हमारी एक प्रॉपर्टी होती है आइडेंटिटी एलिमेंट करके, ठीक है, या आइडेंटिटी जीरो वेक्टर करके होती है, ठीक है। तो यहाँ पर हम लिख देंगे कि now W1 and W2 are subspace हैं, सो तो यहाँ पर जो हमारा जीरो वेक्टर होगा वो हमारा बिलोंग्स करेगा W1 में भी और W2 में भी। अब यहाँ पर आपको पता है कि जो हमारा जीरो है वो हमारा W1 में भी आता है और W2 में भी आता है। तो हम यहाँ से ये भी बोल सकते हैं कि जो हमारा जीरो वेक्टर होगा ये हमारा बिलोंग्स करेगा इन दोनों के intersection में भी। तो आगे हम वही लिखने वाले हैं कि जीरो हमारा बिलोंग्स करता है इन दोनों के intersection में भी, ठीक है। जिससे हमें यहाँ पर ये पता चल जाएगा कि जो हमारा intersection है W1 और W2 का वो हमारा एम्प्टी नहीं है।
उसमें कुछ ना कुछ आ रहा है, ठीक है। तो वो देखते हैं हम आगे। तो जो मैंने बताया वो आपको यहाँ से लिखा हुआ दिख भी रहा होगा, सिंस कि जो हमारा जीरो वेक्टर था वो हमारा W1 के अंदर भी आता है और W2 के अंदर भी आता है। तो यहाँ पर वही लिखा है कि जो हमारा जीरो वेक्टर है वो बिलोंग्स करता है W1 and W2 both दोनों के अंदर। तो देयरफॉर तो यहाँ से हम ये भी लिख सकते हैं कि जो हमारा जीरो वेक्टर है वो हमारा बिलोंग्स करेगा W1 intersection W2 में, जिससे हमें यहाँ पर ये पता चल जाएगा कि जो इनका intersection है वो हमारा एम्प्टी नहीं है। तो ये भी हम यहाँ पर लिख देंगे, इसीलिए W1 intersection W2 is not empty, ठीक है, कि ये हमारा खाली नहीं होगा, इसमें हमारा एक अवयव जरूर होगा जो कि हमारा जीरो वेक्टर है, ठीक है। अब आगे हम इस theorem को प्रूफ करने के लिए जो मैंने आपको theorem बताई थी उसमें जो हमारी कंडीशन थी उसी को हम आगे यहाँ पर अप्लाई करने वाले हैं, ठीक है, वो देखते हैं हम आगे। तो अब हम यहाँ पर दो वेक्टर सेलेक्ट कर लेंगे जो कि हमारे बिलोंग्स करेंगे W1 intersection W2 में, ठीक है। और यहाँ पर हमारे जो स्केलर होंगे ए कॉमा बी, ये हमारे बिलोंग्स करेंगे फील्ड के अंदर, ठीक है। अब जो हमारे ये अल्फा बीटा थे ये हमारे बिलोंग्स कर रहे थे W1 intersection W2 में, यानी कि ये दोनों वेक्टर्स ही हमारे W1 intersection W2 के अंदर बिलोंग्स करते थे। तो हम यहाँ पर कह सकते हैं कि जो हमारे अल्फा बीटा होंगे वो हमारे बिलोंग्स करेंगे W1 में भी, और जो हमारे अल्फा बीटा होंगे वो बिलोंग्स करेंगे W2 में भी, ठीक है, क्योंकि ये इनके intersection में भी आ रहे हैं तो ये अलग-अलग भी इनमें ही बिलोंग्स करेंगे, ठीक है। अब हमें इस theorem के स्टेटमेंट में ही दे रखा था कि जो हमारे W1 है और W2 है ये हमारे दो subspace हैं, ठीक है। अब जो मैंने आपको इसमें theorem बताई थी, अगर हमारे पास कोई भी सबसेट W है और वो हमारा क्या है, एक subspace है, तो वो हमारी एक कंडीशन को सेटिस्फाई करता है जो कि हमारी थी A alpha plus B beta, ये हमारा बिलोंग्स करता है W के अंदर। ऐसे ही सेम यहाँ पर जो हमारा W1 है ये भी हमारा subspace है, तो ये भी हमारा इस कंडीशन को सेटिस्फाई करेगा। तो हम इसको कैसे लिखेंगे, तो यहाँ पर मैं आपको ये दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर हम लिख देंगे सिंस कि W1 क्या है, हमारा subspace है, तो देयरफॉर जो हमारा A और B है यानी कि स्केलर जो है वो हमारे बिलोंग्स कर रहे हैं फील्ड के अंदर, और जो हमारे अल्फा बीटा है वो हमारे बिलोंग्स कर रहे हैं W1 के अंदर। तो जो theorem मैंने आपको बताई थी इस वीडियो में उसी की यहाँ पर हम कंडीशन लगा देंगे। तो यहाँ पर हमारा आ जाएगा A alpha plus B beta, ये हमारा बिलोंग्स करेगा W1 के अंदर, ठीक है। ये कंडीशन हमारी तभी आई है जब हमारा W1 क्या था, subspace था। अब आपको ध्यान होगा कि जो हमारे पास W2 है वो भी हमारा क्या है, subspace है, तो उसके लिए भी हम इस कंडीशन को प्रूफ कर देंगे कि A alpha plus B beta ये भी हमारा बिलोंग्स करता है W2 के अंदर, ठीक है। तो इस theorem में हम आगे लिख देंगे कि इसी प्रकार और जहां जहां पर हमें W1 दे रखा है वहां वहां पर हम W2 लिख देंगे, ठीक है। उससे हमारी W2 वाली कंडीशन भी प्रूफ हो जाएगी। अब इसको हम कैसे करेंगे वो मैं आपको आगे दिखा देता हूँ। और इसको आप ध्यान रखना कि A alpha plus B beta ये हमारा बिलोंग्स कर रहा है W₁ के अंदर ही, ठीक है। तो यहाँ पर आपको लिखा हुआ दिख ही रहा होगा सिमिलरली जो हमारा ए और बी है यानी कि स्केलर है वो भी हमारे एफ के अंदर आएंगे, और जो हमारे अल्फा बीटा है वो भी हमारे W₂ के अंदर आएंगे। ये मैंने आपको बता ही दिया था कैसे आएंगे। तो यहाँ पर भी हमारी कंडीशन लग जाएगी, क्योंकि यहाँ पर जो हमारा W₂ है ये भी हमारा क्या है, subspace है। तो यहाँ पर भी हम लिख देंगे कि A alpha plus B beta ये भी हमारा बिलोंग्स करेगा W₂ के अंदर, ठीक है। अब आपको ध्यान होगा कि जो हमारा A alpha plus B beta ये हमारा W₁ के अंदर भी आ रहा था, और यहाँ पर हमने प्रूव कर दिया कि ये हमारा W₂ के अंदर भी आ रहा है। तो हम इन दोनों कंडीशन से ये कह सकते हैं कि जो A alpha plus B beta होगा वो इन दोनों के intersection में भी आएगा, ठीक है। तो हम इसको ऐसे करके लिख देंगे ना हो कि A alpha plus B beta ये हमारा बिलोंग्स करेगा इनके intersection में भी, ठीक है। यहाँ तक आपको theorem समझ में आ गई होगी, बस अब इसमें थोड़ा सा ही पार्ट बचा है, ठीक है, उसको देख लेते हैं अब। तो यहाँ पर हम लिख देंगे दस ए और बी जो हमारे स्केलर थे वो हमारे बिलोंग्स कर रहे हैं एफ के अंदर, और जो हमारे वेक्टर्स थे अल्फा और बीटा वो हमारे बिलोंग्स कर रहे हैं W₁ intersection W₂ में। अब उस theorem से हम यहाँ पर लिख सकते हैं कि A alpha plus B beta ये भी हमारा बिलोंग्स करेगा W₁ intersection W₂ में, और ये हम अभी ऊपर प्रूफ करके आ भी चुके हैं, तो हम यहाँ पर लिख भी देंगे। और आपको ध्यान होगा कि हमें यही प्रूफ करके लेके आना था, जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बता ही दिया था, ठीक है, कि theorem में हमें दे रखा था कि हमारे पास दो subspace हैं W₁ और W₂, इनका जो intersection होगा वो हमारा एक subspace होगा v(f) का, ठीक है। तो उसके लिए हमें यही कंडीशन प्रूफ करनी थी, A alpha plus B beta ये हमारा बिलोंग्स करेगा W₁ intersection W₂ में। तो यहाँ पर हम लिख देंगे hence W₁ intersection W₂, यानी कि दो subspace होगा जो intersection होगा is a subspace of v(f), कि वो हमारा subspace होगा किसका होगा, vector space v(f) का, ठीक है। और जो इसकी सेकंड theorem है यूनियन वाली, उस theorem का प्रूफ नेक्स्ट वीडियो में आ जाएगा, ठीक है। और ये theorem आपकी हो चुकी है। अगर आपको कोई भी इसमें प्रॉब्लम हुई हो या फिर कहीं पर समझ में नहीं आया हो तो वहां पर आप कमेंट कर कर पूछ लेना, तो मैं वहां पर आपको बता दूंगा, ठीक है। और अगर आपको linear algebra से रिलेटेड और भी टॉपिक्स चाहिए हो तो इसके ऊपर मैंने एक प्रॉपर प्लेलिस्ट बना रखी है, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से जाकर आप देख लेना, ठीक है। और अगर आपको msc third sem या फिर किसी भी सेम के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर चाहिए हो तो इसके ऊपर भी मैंने एक प्रॉपर प्लेलिस्ट बना रखी है, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से जाकर आप देख लेना। और इन प्लेलिस्ट को आप अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करना, ठीक है। अगर ये वीडियो आपके लिए जरा सी सी भी हेल्पफुल हुई हो तो सबसे पहले जाकर आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और सबसे महत्वपूर्ण बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर लेना, जिससे क्या है मैं जब भी MSc third sem linear algebra से रिलेटेड किसी भी टॉपिक के ऊपर वीडियो अपलोड करूं तो उसकी नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले जा सके, ठीक है। तो मिलते हैं फिर हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप हमारी वीडियोस को लाइक करें, कमेंट करें, कमेंट कर कर हमें बताएं कि ये वीडियोस आपके एग्जाम के लिए हेल्पफुल थी या नहीं थी, और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और नेक्स्ट वीडियो का वेट करें।